पूटेरी बीबी, नीता का परिवार उसकी शादी कराना चाता है, पर नीता को अपने बॉइफ्रेंट से ही शादी करनी होती है, जिसके लिए परिवार तयार नहीं होता. इनी सब उल्जनों के बीच, नीता के पापा उसकी मर्जी के खिलाफ राघव और नीता की शादी करा अपने गुस्से के चलते नीता शादे के अगले ही दिन से परीवार में सब को उल्टे जवाब देना, किसी की कोई बात ना सुनना और अपने मन मुताबिक रहना शुरू कर देती है जिससे घर में सबको दिक्कत होती है लेकिन नीता को कोई कुछ नहीं बोलता एक दिन सास नीता के पास आती है बहु? की गल? तुसे की बेनाल या किसी गल से नराज हो? तुहानू मेरी फिक्र करंदी कोई लोड नी, मैं ठीका ऐसा बोल नीता वहाँ से चली जाती है, पर सास की बात उसके मन में रह जाती है शादी के अगले दिन से ही में सब्दे नाल किनना ओखा भी है किता फिर भी हम मेरे तो इनने प्यार नाल गल किवे कर सक दिया मानू नफरत करनी नहीं आउंदी, ऐस करके वो सोचती है कि एक ना एक दिन तो हड़ा गुस सबी खत्म हो जाओगा इहा कदे नहीं हो सकदा इससे पहले रागव कुछ बोलता, नीता का मुबाइल बजने लगता है जिस पर रागव वहाँ से चला जाता है और नीता फोन पर बात करने लगती है जिसके बाद अगले दिन से नीता की जैसे ही आत्मा बदल गई हो वो बिना किसी के बोलेगर के सारे काम कर देती है उसकी ऐसी काया पलट देख रागव और उसकी मा हैरान रह जाते हैं बहू, तब यच्छ ब्यता ठीक सी तब यच्छ दो मा मैंनू लगदा आ इस दा दिमाग हिल गया ए तुसे दोनों की गल करी जान दे हो मैं ठीक आ ते मेरा दिमाग भी बस आज रियलाइज हो गया कि मैं अपने कुछ से विच किनना प्यारा परिवार ठुकरा रही सी नीता की बात सुनकर से बहुत खुश होते हैं और अब नीता सास की सेवा से लेकर पति की हर बात मानने लगती है जिसकी वज़े से कुछी समय में घर की सारी भाग दौड उसके हाथों में आ जाती है उसी के साथ सास और रागों भी हर काम के लिए नीता पर ही डिपेंड हो जाते हैं अब नीता अच्छी पत्नी और सर्वगुण संपन्नम बहु बन गई होती है और इसी तरह विश्वास जीतते हुए एक दिन तिजोरी की चाबियां भी उसके हाथ में आ जाती है ए हुई नगल, हुन आएगा जिन्द की विच्छ स्वाथ तिजोरी की चाबियां हाथ में आती ही नीता एक राथ सास और पती के सूती ही सारे गैने और कैश लेकर घर छोड़ अपने बॉइफरिंड के पास चली जाती है नीता की ये बात सुनकर रवी खुश हो जाता है और वो दोनों साथ रहने लगते हैं जिसमें नीता पूरा समय काम करती है तो रवी उसके लाए पैसों पर आश करता रहता है मैं तेरे तो प्यार कर दिया ता करके सिसुराल छड़ाई और एक तूआ जो पैसों दे आगे कुछ भी नहीं देखदा ओ मारानी अपने काम तो काम रख मेरे ते जुबान लडान दी जरूरत नहीं वरना इस घर तो बाहर कर देना है ए मैर अगरा तेरा सिसुराल नहीं जीवे मन किया रह ली इतरहन लाई हाथ चला सुबान नहीं रवी की बाते सुन नीता के सिर पर जैसे आसमान ही तूट जाता है एक तेरे करके मैंने अपने माँ भी ओनाल उस भले चंगे सिसुराल नो भी धोगा दिता ते तू छड़ परे मेरी ही गलतिया जे अखा उत्ते तेरे प्यार दा पर्दा डाल अस दिन फोन ते तेरी गलना विच आ गई जे नहीं आउंदी ता आज खुशी नाल उत्ते ही बैठी होनी सी ए भाशन उनना दियो जिस्ते इसका फर्क पड़े मेरे कॉल नाटंगे नहीं रवी वहाँ से चला जाता है और नीता रोती पच्टादी वहीं बैठ जाती है हायो रब्बा ए मैं की कर दिता उस घर विच भी वापस नहीं जा सकती एक तक घर छोड़ा नाल चोरी भी की कोई महड़ माफ नहीं करूगा घर कैसे वापस जाए इसी डर से नीता रवी का घर छोड़ नहीं सकती इसी तरह दिन बीचते हैं और उनी के साथ हालात बच से बत्तर होते जाते हैं अब रवी पैसों और अपनी मन माने के लिए नीता के साथ मार पिट भी शुरू कर देता है जिससे परिशान होकर एक दिन नीता उसे छोड़ अपने ससुराल वापस आ जाती है जिससे वहाँ देख रागव गुस्से से लाल हो जाता है हूनी थे की ले नाया हमारी जिन्दगी के साथ घर ता तो पहले ही बर्बाद कर गई सी जान दिया मेरी गलती माव फिलायक नहीं मैं कमली सी उस धोंगी नो सच्चा प्यार दे सच्चे प्यार नो बहुत समझती बैठी मैंनो माव कर दो जे मेरी नूरानी समझ गई या की उस तो गलती हुई या फिर किस बात का रूसना मना ना केडी नूरानी रानी बोलन जोगा इसने केडे जंडे गार दिये मा याद कर तेरे घर विच चोरी कर बहुत पत्नी सब रिष्टे तोड़ भाग गई सी और फिर की मानता रहिया गलती हो कर इसी एक गलती ता रब भी माफ कर दीता ते तू और मैं ता सिर्फ इंसान ही या माफ कर दे मैं बोल रहिया ये दोबारा कदी कोई गलती नहीं करेगी इस दा नहीं ता मेरा ही भरोसा कर ले ठीका, जीवे तुहानू ठीक लगे, पर इसे बोल देई, मेरे कोलो कोई उमीद ना रखे, तुसी जीवे कहोगे अपसास हर रोज रागो को मनाने की कोई ना कोई नई तिक्डम बता कर नीता को उसके पास भीशती रहती है जिससे कुछ समय बाद नीता का पच्टावा और कोशिशे देखकर रागो भी उसे माफ कर देता है